Hello foodies, welcome back to my channel Pranika's kitchen. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो को आप शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं हमारी आज की रेसिपी।
सबसे पहले हम कढ़ाई में सरसों का तेल ऐड करेंगे। सरसों के तेल में kaddu ki sabji बहुत अच्छी बनती है, तो आप भी सरसों के तेल में ही बनाइएगा। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। दो तेज पत्ते, दो लाल मिर्च, आधा चम्मच मेथी, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ और दो पिंच हींग। हम ये सारे मसाले एक साथ डाल देंगे इसमें। गैस को हमें मीडियम ही रखना है ताकि ये हमारे मसाले जले ना। इसे हमें हल्का सा ही भूनना है। अब इसके बाद मैं इसमें मसाले ऐड कर दूंगी। दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी और इसमें काला नमक लिया है मैंने आधा चम्मच और बाकी का हम वाइट सॉल्ट ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा सॉल्ट को। ब्लैक सॉल्ट से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का, तो आप ज़रूर डालिएगा ब्लैक सॉल्ट भी। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। मसाला हमारा देखो भुन चुका है। अब हम इसमें दो हरी मिर्च ऐड कर देंगे। मिर्च को मैंने बारीक बारीक काट लिया था। अब इसके बाद मैं इसमें डालूंगी अदरक। अदरक थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे हम, इसे भी हम बारीक बारीक काट के डाल देंगे। टमाटर मैंने एक लिया है यहाँ पे। टमाटर बहुत कम ही रखिएगा, बस हल्का सा फ्लेवर के लिए डाला है मैंने इसमें टमाटर। टमाटर को हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है यहाँ पर। मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़। गुड़ मैंने पचास ग्राम लिया है। ये 800 ग्राम पेठे में मैंने 50 ग्राम गुड़ लिया है। बाकी आप अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप उसके बाद में टेस्ट करने के बाद आप इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको मीठा कम लगेगा तो। वैसे तो इतना मीठा काफ़ी होता है। अब इसके बाद हम ये जो गुड़ है इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। अगर आपके पास गुड़ का बूरा हो तो आप वो भी डाल सकते हो। मेरे पास ऐसा था तो मैंने ऐसा यूज़ कर लिया। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपने भी ऐसा ही यूज़ करना है। अब जो छोटे छोटे टुकड़े रह गए हैं वो अपने आप घुल जाएंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कद्दू। कद्दू मैंने 800 ग्राम के करीब लिया है। इसका मैंने छिलका नहीं उतारा है क्योंकि इसका छिलका बहुत ज़्यादा मोटा नहीं था। अगर ज़्यादा मोटा हो तो आप उसका छिलका पील कर लीजिएगा, बट ऐसे ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये छिलके के साथ। अब हम इसे अच्छे से कोट कर देंगे मसाले से।
देखिए इस तरह से मसाला हमारा अच्छे से कोट हो चुका है। अब हम इसे ढक के 10 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे। फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है। देखिए इसे बीच बीच में हमें चलाते रहना है। ये जो गुड़ था, गुड़ ने ऐसे पानी रिलीज़ कर दिया है, कुछ कद्दू ने भी पानी रिलीज़ किया है, तो ऐसा हो जाएगा ये। इसे ढक के हमें 15 से 20 मिनट तक पकाना है, पर बीच बीच में हमें इसे चलाते रहना है, चेक कर लेना नीचे से लग तो नहीं रहा है ये। देखिए इस तरीके से पानी इसका कम होता जा रहा है और ये धीरे धीरे सॉफ्ट भी हो रहा है। बस ये सॉफ्ट हो चुका है थोड़ा सा, हम इसे चेक कर लेते हैं ये कितना का सॉफ्ट हुआ है। ये देखिए, ये देखिए हल्का सा सॉफ्ट पड़ने लग गया है। अब इसी स्टेज पे हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे कुछ। तीन चौथाई चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है यहाँ पे, और एक बड़ा चम्मच मैं इसमें आमचूर पाउडर ऐड कर दूँगी, थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट आने के लिए। एक बड़े चम्मच के करीब मैंने कसूरी मेथी ले ली है। इसे इस तरह से हाथ से क्रश करके हम इसमें डाल देंगे। कसूरी मेथी का फ्लेवर कद्दू में बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, इसे स्किप मत कीजिएगा। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है हमारी सब्ज़ी, खाने में यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप टेस्ट करके देख लीजिएगा। अगर आपको मीठा कम लगेगा तो आप पिसी हुई चीनी इसके ऊपर से डाल के इसे पाँच मिनट के लिए और पका दीजिएगा और आपका जो फ्लेवर एकदम सेट हो जाएगा। वैसे तो इतने पेठे में पचास ग्राम गुड़ बहुत होता है, बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख लीजिएगा। इसे बनने में पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इसका सारा पानी जो था वो सूख चुका है और ये सॉफ्ट पड़ गया है। हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी ये यकीन मानिए बहुत टेस्टी बना है। गर्मा गर्म पूरी के साथ ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। आप इसे परांठे या चपाती के साथ भी ले सकते हो।
I hope आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.